हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Academy24x7 के इस daily current affairs के वीडियो के सेशन में। दोस्तों आज है 3 फरवरी का दिन और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बात करेंगे daily current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में और उन एमसीक्यूज से बनने वाले जो भी आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। वीडियो देखते समय अगर आपके मन में कोई सवाल है या आप किसी अन्य टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में किस कंपनी ने सर्वप्रथम बायोफ्यूल वाला रॉकेट को लॉन्च किया है? जी हाँ, बहुत एक इंपॉर्टेंट शब्द आपको यहाँ से पकड़ना है, बायोफ्यूल, ठीक है ना, जैविक ईंधन। जी हाँ, जैविक ईंधन यानी कि इस रॉकेट से एक भी प्रदूषण नहीं होगा। इसको किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इसका नाम है ब्लू शिफ्ट एरोस्पेस। क्या नाम है? ब्लू शिफ्ट एरोस्पेस इस कंपनी का नाम है। ये एक अमेरिका बेस्ड कंपनी है, ठीक है ना। ये जो अमेरिका बेस्ड कंपनी है और ये जो, अ, इसने जो, अ, अपना ये बायोफ्यूल वाला रॉकेट लॉन्च किया है, इसका नाम है स्टार डस्ट 1.0। क्या नाम है? स्टार डस्ट 1.0 इसको नाम दिया गया है, ठीक है। ये टोटल 20 फीट लंबा रॉकेट है। कितनी लंबाई है इसकी? 20 फीट लंबा ये रॉकेट है और इसका जो द्रव्यमान है यानी कि इसका जो मास है वो 250 केजी है, ठीक है ना, 250 केजी तक है। और ये कितने किलोग्राम तक का भार उठा सकता है, यानी कि इसमें कितना पेलोड डाला जा सकता है, इसमें लोड किया जा सकता है, वो है 8 केजी का, ठीक है। यानी कि 8 केजी का ये एक मैक्सिमम 8 केजी का सैटेलाइट लेकर के ये जा सकता है। बात हो रही है बायोफ्यूल की, इसलिए पॉइंट ऑफ व्यू के इम्पोर्ट, बायोफ्यूल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। हाँ, बायोफ्यूल वाला रॉकेट कौन सा है? स्टारडस्ट 1.0 और इसका नाम है कंपनी का ब्लू शिफ्ट एरोस्पेस, ठीक है, अमेरिका बेस्ड आपकी ये कंपनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो और मैं अक्सर आ, पहले भी वीडियोस में डिस्कस कर चुका हूं और करता भी रहता हूं, ठीक है। प्रत्येक वर्ष विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। तो प्रत्येक वर्ष आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, यानी कि कल आपका मनाया गया, ठीक है। क्या है ये, इसको समझते हैं। आखिरकार आर्द्रभूमि क्या है, वेटलैंड्स क्या है? नमी या दलदली वाले क्षेत्रों को, नमी या दलदली भूमि वाले क्षेत्रों को आर्द्रभूमि या वेटलैंड्स कहा जाता है, ठीक है ना। 1971 में, अच्छा एक चीज और समझना है कि इनको क्यों संरक्षित किया जा रहा है या फिर क्यों मनाया जा रहा है आपका ये, तो इनको इसलिए संरक्षित किया जा रहा है क्योंकि ये पर्यावरण के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण आपके ये क्षेत्र हैं, ठीक है। इसमें विविधताएं बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा विविधता पाई जाती है ये जो आपकी वेटलैंड्स हैं, इसलिए इनको संरक्षित भी किया जाता है, ठीक है। तो 1971 में 1971 में 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर शहर में एक सम्मेलन आयोजित किया गया। याद रखें, ईरान के रामसर, रामसर आपको बहुत इंपॉर्टेंट अच्छी तरीके से याद करके रखना है। क्यों सम्मेलन क्यों आयोजित किया गया? आर्द्र भूमि को बचाने के लिए, ठीक है ना। आर्द्र भूमियों को बचाने के लिए ईरान के रामसर शहर में 2 फरवरी 1971 को आयोजन किया गया, सम्मेलन का आयोजन किया गया, ठीक है ना। ये जो आपका पहला आर्द्र भूमि दिवस है वो कब मनाया गया? तो वो है 1997, उन्नीस सौ संतानवे। कब मनाया गया? 1997 से इसको मनाना शुरू किया गया, ठीक है ना। इस बात को आपको पॉइंट याद रखना है, ठीक है। नहीं 1997 नहीं, यहाँ पर 1987, ठीक है। हाँ, 16 साल बाद इसको मनाना शुरू किया गया था, इस बात को आपको याद रखना है। 1987 से इसको मनाना शुरू किया गया, ठीक है ना। इस वर्ष की जो थीम है वो क्या है? आर्द्रभूमि और जल। क्या है थीम? जरूर से याद रखनी है, कभी-कभी थीम भी पूछता है। आर्द्रभूमि और जल इस बार की थीम थी। अच्छा, अब बात हो रही है आर्द्रभूमि की, पूरी दुनिया में वेटलैंड्स हैं, तो इंडिया में कितनी वेटलैंड साइट हैं? तो टोटल 42, बयालीस वेटलैंड साइट्स हैं इंडिया में, ठीक है। अभी हाल ही में लद्दाख में एक नई साइट्स खोजी गई है, तसोकार, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जिससे आपको आसानी हो जाए, ठीक है ना। तसोकार साइट है, तसोकार परिसर है इसका नाम, और ये कहाँ है आपकी? लद्दाख में है। तो एक ये मिल गई है हाल ही में, तो अब टोटल संख्या 42 हो गई है, ठीक है, आर्द्र भूमियों की भारत में। यह क्या है? ये खारे पानी की झील है और कहाँ है? लद्दाख में है। याद रखें, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। वीडियो पसंद आ रहा है, जानकारी आपको पसंद आ रही तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा। आपके मन में अगर कोई सवाल उठ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्वेश्चन तीसरा लेते हैं। हाल ही में बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किस अभ्यारण्य में किया जा रहा है? इसका जो संपर्क है या इसका जो संबंध है इस क्वेश्चन का वो दूसरे क्वेश्चन से है, यानी कि कैसे समझते हैं। ये जो आपका बर्ड फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है, इसका आयोजन ओखला पक्षी अभ्यारण्य में किया जा रहा है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, ओखला पक्षी अभ्यारण्य। ये ओखला पक्षी अभ्यारण्य आखिरकार कहाँ है? ये नोएडा में है, ठीक है। कहाँ पर है? नोएडा में है। ये क्यों मनाया जा रहा है पक्षी अभ्यारण्य या ये बर्ड फेस्टिवल आपका, क्या, क्या इसकी जरूरत है? तो इसका उद्देश्य है अभ्यारण्य में प्रजातियों के घनत्व का आकलन करना, ठीक है ना। अभ्यारण्य में जितने भी अभ्यारण्य में प्रजातियां हैं उनका क्या घनत्व, उनकी डेंसिटी क्या है, उसका एक बार कैलकुलेशन करना, आकलन करना, ठीक है ना। अब साथ ही आर्द्रभूमि दिवस पर भी जोर दिया जा रहा है, कहाँ पर? वर्ल्ड बर्ड फेस्टिवल में, ठीक है ना। हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, चौथा क्वेश्चन।
आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि Facebook पेज है, Instagram पेज है, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ठीक है, चौथा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस अमेरिकी संस्थान का कार्यकारी प्रमुख भारतीय अमेरिकी महिला को नियुक्त किया गया है? ठीक है, यानी ऐसी कौन सी भारतीय अमेरिकी महिला है जिस जिनको अमेरिकी संस्थान का प्रमुख बनाया गया है? ठीक है ना, ये कौन सा अमेरिकी संस्थान है? ये है नासा। कौन सा है आपका? नासा। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नासा का फुल फॉर्म जान लेते हैं, national aeronautics and space administration. एक बार फिर से आपको एक बार में ही याद हो जाना चाहिए। अगर आपको बैकग्राउंड में कोई नॉइस आ रही है उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है ना। हाँ, क्योंकि पड़ोस में एक प्रोग्राम हो रहा है, ठीक है ना, उसकी वजह से शायद आपको बैकग्राउंड में नॉइस आ सकती है, थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ सकती है, ठीक है, उसके लिए अगर आ रही है तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। तो बात करते हैं हम नासा की। तो नासा का फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration, ठीक है ना। अमेरिका की ये क्या है? अंतरिक्ष एजेंसी है, ठीक है, जैसे कि हमारे इंडिया में क्या है, इसरो है, ठीक है। हाँ, तो इसकी प्रमुख बना दी गई नासा की। तो नासा का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी, अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी। चलिए बताइए, अच्छा वॉशिंगटन में ये जो डीसी लगा होता है इसका मतलब क्या होता है? अगर किसी को पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इसकी स्थापना कब की गई नासा की? 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन, नाइनटीन फिफ्टी एट में, उन्नीस सौ अट्ठावन। बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो ये बैंक है शिवम सहकारी बैंक। कौन सी है? शिवम सहकारी बैंक। ऐसा क्यों किया है? क्योंकि बैंक के पास पर्याप्त पूंजी नहीं है और आगे भविष्य में कम, कमाई की भी कोई संभावना नहीं दिख रही है, इसलिए इस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। बात हो रही है आरबीआई की, तो आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ठीक है ना। आरबीआई की स्थापना कब की गई? 1 अप्रैल 1935 को, और इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। 14 साल बाद इसका नेशनलाइजेशन, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। आरआरबी एनटीपीसी में भी आरबीआई से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, गांधी जी से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए और चंद्रयान से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, छठा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में आयोजित सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को किसने जीता? ठीक है, हाल ही में आप सभी को पता होगा, एक दो दिन पहले मैंने हम लोग डिस्कस भी कर चुके हैं कि सत्तासी साल के इतिहास में पहली बार रणजी ट्रॉफी का आयोजन नहीं किया जा रहा है। जी हाँ, ठीक है ना, हाँ, रणजी ट्रॉफी का आयोजन नहीं किया जा रहा है सत्तासी साल के इतिहास में पहली बार, तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात कर रहे हैं हम लोग सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की, तो इसको जीता है तमिलनाडु की टीम ने। ऑप्शन ए आपका सही होगा। हराया किसको है? बड़ौदा को इसने हराया है। ये जो आपका सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी होती है इसमें कुल 38 टीमें, 38 टीमें खेलती हैं। ये आपका एक डोमेस्टिक टी ट्वेंटी चैंपियनशिप है। क्या है? डोमेस्टिक, यानी घरेलू टी ट्वेंटी प्रतियोगिता है, चैंपियनशिप है। इसका पहला संस्करण 2006-7 में आयोजित किया गया था। अब तक कुल इसके 13 संस्करण आयोजित किए जा चुके हैं।
ठीक है ना। पहला संस्करण कब हुआ था? 2006-7 में हुआ था और इसका अब तक कुल टोटल 13 एडिशन, 13 संस्करण हो चुके हैं और इसमें 38 टीमें खेलती हैं। जीता है तमिलनाडु ने और हारा है किसको है? तमिलनाडु ने बड़ौदा को हराया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सातवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में वित्त मंत्री ने कितने साल पुराने कमर्शियल वाहनों को स्क्रैप में शामिल करने की घोषणा की है? ठीक है, यानी स्क्रैप यानी कि अब इनको कबाड़ में शामिल कर दिया जाएगा अगर ये इतने साल से पुराने हैं। बात हो रही है यहाँ पर कमर्शियल की, इस शब्द को आपको पकड़ना है कमर्शियल को, को क्योंकि प्राइवेट के लिए अलग से प्रावधान है। ठीक है ना, अगर क्वेश्चन बनता है कि प्राइवेट के लिए तो फिर आपका आंसर चेंज हो जाएगा। यहाँ पर बात हो रही है कमर्शियल वाहनों की, तो कमर्शियल वाहन जो हैं आपके अगर 15 साल से पुराने हैं तो उनको स्क्रैप में, कबाड़ में शामिल कर देने की घोषणा की गई है। ऐसा क्यों किया गया आप सभी जानते हैं। वित्त मंत्री ने 1 फरवरी को भारत का बजट पेश किया। ठीक है, तो वित्त मंत्री ने पुराने और प्रदूषण फैला रहे वाहनों को हटाने के लिए यह नीति पेश की है। कौन सी? कि जो भी कमर्शियल वाहन 15 साल से पुराने हैं उनको कबाड़ में शामिल कर दिया जाएगा और जो प्राइवेट व्हीकल हैं उनकी अवधि कितनी फिक्स कर दी है? 20 साल उनकी अवधि फिक्स कर दी है। अगर 20 साल से पुराना अगर कोई आपका प्राइवेट, प्राइवेट वाहन है तो उसको कबाड़ में शामिल माना जाएगा। ठीक है ना, चलिए, क्यों ऐसा किया गया? प्रदूषण को रोकने की वजह से। ठीक है ना, इस समय भारत में क्या चल रहा है, कौन सा किस टाइप के इंजन आ रहे हैं गाड़ियों में? बी एस सिक्स इंजन आ रहे हैं। बी एस का फुल फॉर्म क्या होता है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताइए। अगर आप वीडियो चाहते हैं इस पर तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चर्चित पट्टचित्र पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है, या फिर यूँ कहें कि पट्टचित्र कला का संबंध किस राज्य से है। ठीक है, यहाँ पर कला वर्ड ज्यादा यूज करें, अगर यूज करेंगे आप तो ज्यादा सही है। ठीक है, पट्टचित्र कला का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है ओडिशा का, ओडिशा से। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही होगा। अभी ये चर्चा में क्यों आ गया कि क्यों, क्योंकि कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना जो कार्यक्रम वो आयोजित करते हैं मन की बात में इसका जिक्र किया था। किसका? पट्टचित्र का। इन्होंने एक ओडिशा के एक छात्र का भी उदाहरण दिया था, भाग्यश्री साहू। उनका क्या नाम है? भाग्यश्री साहू। उसका उनका उन्होंने उदाहरण भी दिया। ठीक है ना, क्योंकि ये जो भाग्यश्री साहू हैं ये इसी कला का प्रयोग करते हैं, पट्ट चित्रकला का। आखिरकार ये कला क्या है जान लेते हैं। पट्ट पट्ट क्या होता है? पट्ट यानी कि कपड़ा और चित्र यानी कि कपड़े में चित्र बनाना। ठीक है ना, कपड़े में क्या है, कपड़े के टुकड़े पर चित्र बनाया जाता है। ठीक है, इसी को ही कहते हैं पट्ट चित्र। कहाँ की है ये? आपकी उड़ीसा में भी फेमस है और पश्चिम बंगाल के भी कुछ हिस्सों में फेमस है। ये जो कला है इसको बनाने के लिए प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है ना, पट्टचित्र में किसका प्रयोग किया जाता है? प्राकृतिक नेचुरल कलर्स का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है आपका। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
वीडियो को पसंद आए, देखिए पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दिया करें, क्योंकि आपका एक लाइक एक शेयर हमें मोटिवेट करता है लगातार बेहतर से बेहतर काम करते रहने के लिए आप लोगों के लिए और अच्छे से अच्छे वीडियो लाने के लिए। आप किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, आप उसको बता सकते हैं। अब ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। हाल ही में चर्चित किस क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन पहली बार नहीं किया जा रहा है? I hope आपको आंसर मिल लिया, मिल गया होगा, हमने अभी ऊपर डिस्कस किया। ठीक है, रणजी ट्रॉफी का टूर्नामेंट का आयोजन नहीं किया जा रहा है। सत्तासी साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है कि इसका आयोजन नहीं किया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे. इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में चर्चित किस देश में एक साल के लिए आपातकाल की घोषणा की गई है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर से बताएं, पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दें। और आप यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जाना और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस न कर सकेंगे। अभी यहाँ पर आपको वीडियो के लास्ट में यहाँ पर आपको दो वीडियोज़ भी दिखेंगे, ठीक है, तो उन पर भी क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।